Subject go में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राजकुमार सिंह, आप देख रहे हैं Subjectgo. आइए सीखते हैं आज का अध्याय। Subjectgo में आज हम जानेंगे कि My computer को कैसे खोलते हैं। आपने अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में देखा होगा कि कंप्यूटर का एक आइकन होता है आपके डेस्कटॉप पे, जिसे ओपन करने के बाद आप किसी भी ड्राइव में, किसी भी फोल्डर में कहीं पे भी जाके देख सकते हैं जो भी आपके कंप्यूटर में डाटा है। लेकिन इसे ओपन करने का शॉर्टकट की क्या होता है और भी क्या-क्या तरीके होते हैं इसे एक्सेस करने का, वो मैं आज आपको बताऊंगा। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने Subjectgo चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के Subjectgo चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ ही दिए घंटी के आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे आगे आने वाले नए video की जानकारी आपको फ्री में मिलते रहे। तो चलिए सीखते हैं कि कैसे जो है हम कंप्यूटर आइकन को खोल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं जो है windows 7 यूज़ कर रहा हूँ। तो windows 7 अगर आप यूज़ करते हैं तो डेस्कटॉप पे इस तरह से कंप्यूटर का आइकन दिखेगा। इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर सकते हैं या इस पर राइट क्लिक करेंगे तो ओपन करेंगे यहाँ पे तो ये खुल जाएगा। या अगर यहाँ स्टार्ट बटन पे आएंगे तो यहाँ पे भी आपको मिलता है कंप्यूटर का ये आइकन, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये खोल सकते हैं यहाँ पे। अब बात करते हैं कि इसे खोलने का और भी दूसरा तरीका क्या होता है। तो इसके लिए आपको जो है अपने कीबोर्ड से विंडो बटन के साथ ई दबाना है। विंडो बटन के साथ जब आप ई दबाते हैं तो ये जो है खुल के आ जाएगा इस तरह से। और यहाँ पे जो भी ड्राइव है वो आप देख सकते हैं और जो भी आपके पास यहाँ पे फोल्डर होता है वो सभी आप जो है यहाँ पे क्लिक करके अंदर इसके अंदर जा सकते हैं। तो ये जो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है। अब बात करते हैं कि इसे खोलने का और भी तरीका होता है। आप जो अपने कीबोर्ड में विंडो बटन के साथ आर दबाइए तो यहाँ पे ये जो है रन फाइल खुलता है। अब रन फाइल के अंदर जो है ज़्यादातर तो रन कमांड टाइप करते हैं, पर यहाँ पे हम रन कमांड टाइप नहीं करेंगे। यहाँ पे हम सिर्फ जो है डॉट लगाएंगे, यानी कि बिंदी। तो यहाँ पे दो डॉट लगाते हैं। दो डॉट का मतलब क्या होता है वो बता देता हूँ। दो डॉट का मतलब है कि My computer जो है वो खुल के आएगा और उसके बाद ओके करना है या फिर एंटर करना है। तो देखिए ये जो है देखिए इस तरह से खुल के आ गया। अब यहाँ पे वो खुलता है जो यहाँ पे ड्राइव होता है, ड्राइव के अंदर जो फोल्डर बने होते हैं वो यहाँ पे डायरेक्ट खुल के आ गया यूज़र के हिसाब से। अब इसे क्लोज़ करते हैं। इसे खोलने का और भी एक तरीका होता है कि आप जो है दो डॉट के जगह तीन डॉट लगाइए। जब आप तीन डॉट लगा देते हैं और ओके करेंगे तो देखिए तीन डॉट ओके करने के बाद यहाँ पे इस तरह से कुछ आइकन खुल के आएंगे। ये खुला My computer ही है, लेकिन यहाँ पे subjectgo यूज़र जो है उसके अंदर जाके ये खुल गया है। तो इस तरह से जो है खुलता है। उसके बाद बात करते हैं तीसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या होता है, एक डॉट, सिर्फ एक डॉट लगा के और ओके करना है। तो विंडो की के साथ आर करते हैं, विंडो की खुल गया विन की, और इसके अंदर यहाँ पे टाइप करते हैं एक डॉट, और एक डॉट लगाने के बाद ओके करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो करंट यूज़र होता है, यानी कि अभी मैं दिखाऊं, देखिए यहाँ पे क्लिक करके जो करंट यूज़र है वो Subjectgo के नाम से यहाँ पे यूज़र जो है चल रहा है। तो अभी मैं किस में आ गया, Subjectgo में, यानी कि करंट यूज़र में आने के लिए आप जो है तीन डॉट लगा सकते हैं या फिर एक डॉट लगाएंगे तो करंट यूज़र में ही आपको पहुंचा देगा। और यहाँ पे जो भी चीज़ आप देखना चाहते हैं कि डाउनलोड में कुछ पड़ा है तो डाउनलोड में देख सकते हैं, ठीक है।
और अगर आपने कहीं पे फेवरेट में रखा है तो देख सकते हैं, म्यूज़िक में कुछ रखा है तो देख सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे इसे जो है एक्सेस आप कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पे आपको एक चीज़ बता दूँ कि अगर आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में ये आइकन डेस्कटॉप पे नहीं आ रहा है कंप्यूटर का, तो इसे कैसे लाते हैं। तो देखिए इसके लिए आप जो है windows 7 यूज़ करते हो या 8 या फिर 10, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप जो है इसी तरीके से ला सकते हैं। इसके लिए क्या तरीका होता है, आप जो है राइट क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे आता है पर्सनलाइज, इस पर क्लिक कीजिए। और पर्सनलाइज में जाने के बाद देखिए यहाँ पे आपको आना है लेफ्ट हैंड साइड में, यहाँ पे देखिए चेंज डेस्कटॉप आइकन ये दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे My computer यानी कि कंप्यूटर के आइकन पे चेक लगा देना है और जो भी चीज़ आप यहाँ पे लेना चाहते हैं उस पर चेक लगा दीजिए और उसके बाद अप्लाई करना है और ओके करना है। तो ये जो है आपके कंप्यूटर में यहाँ पे डेस्कटॉप पे देखिए आ जाएगा इस तरह से। Subjectgo में आज हमने सीखा कि कंप्यूटर को कैसे ओपन करते हैं, यानी कि My computer जो आइकन होता है डेस्कटॉप पे उसे ओपन करके हम कैसे जो है अपने फाइल या ड्राइव में जा सकते हैं। अगर आपको ये video पसंद आया, ये ट्रिक्स पसंद आया तो इस video को Like कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और अगर अभी तक आपने subject go चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो video के नीचे दिए सब्सक्राइब बटन को दबा के subject go चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ ही दिए घंटी के आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं video अपलोड करूँ तो आपको जो है पता चल जाए। और अगर आप अपना कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो इस video के कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या आप जो है subject go dot in पे अपना सवाल जो है मुझसे पूछ सकते हैं। और देखते रहिए subjectgo और सीखते रहिए। धन्यवाद, thank you.